मैं आपका दोस्त आज आपके लिए लेकर आया हूँ तुलसी का ये टोटका मात्र दो घंटे में पूरी कर देगा हर मुराद, जानिए कैसे। लेकिन दोस्तों उससे पहले सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और क्लिक कर लें बेल आइकन पर, जिससे हमारे नए वीडियोस के अपडेट सबसे पहले आपको मिले। हिंदू धर्म में तुलसी एक ऐसा पौधा है जिसे काफी पवित्र माना जाता है। यही कारण है तुलसी का पौधा भारत के लगभग हर घर में होता है। अमीर हो या फिर गरीब, हर आदमी इसे अपने घर में लगाता है क्योंकि इसे शुभ भी माना जाता है। वहीं अगर आपको अपनी किस्मत को चमकाना है तो तुलसी का पौधा बहुत लाभकारी होता है। ये आपकी हर मनोकामना को पूरी कर सकता है। तुलसी की पूजा अर्चना हर हिंदू महिला सुबह करती है। घर परिवार में कोई भी मुसीबत आने से पहले उस मुसीबत का असर तुलसी के पौधे पर पड़ता है। तुलसी का पौधा इस बात का आभास पहले से कर देता है आपके घर में कोई विपत्ति आने वाली है या आपके घर के किसी सदस्य को मुसीबत का सामना करना पड़ सकता है। पुराणों और शास्त्रों के अनुसार माना जाए तो ऐसा इसलिए होता है जिस घर पर मुसीबत आने वाली होती है उस घर से सबसे पहले लक्ष्मी यानी तुलसी चली जाती है। दरिद्रता, अशांति और क्लेश के बीच लक्ष्मी जी का निवास नहीं होता। ज्योतिष शास्त्र में इसकी मुख्य वजह बुध को माना जाता है। शास्त्रों के साथ ही तुलसी को घर में रखने के कुछ वैज्ञानिक कारण भी बता दें। तुलसी स्वास्थ्य की नज़र से बहुत लाभकारी है। तुलसी का प्रयोग बहुत सी दवाइयों में भी होता है। वहीं कहा जाता है घर के आंगन में तुलसी होने से रोग विरोग घर में प्रवेश नहीं कर पाते हैं। कई युगों से तुलसी को एक औषधि के रूप में भी देखा जाता है। इसकी पत्तियों से लेकर फल, तना सब कुछ न कुछ फायदा देते हैं। बुखार को भी कम करने में लाभकारी होता है। वहीं अगर शास्त्रों के अनुसार देखा जाए तो तुलसी में इतने गुण होते हैं वो आपकी हर मनोकामना को पूरी कर सकती है। कहा जाता है तुलसी के पत्ते के कई ऐसे टोटके हैं जो आज तक लाभकारी सिद्ध हुए हैं। वहीं आपने देखा होगा अक्सर ऐसा हो जाता है, कई बार आप मेहनत तो करते हैं लेकिन आपको लाभ नहीं मिल पाता है और आप निराश हो जाते हैं। व्यवसाय में नुकसान हो रहा हो या फिर घर बीमारियों और लड़ाई झगड़ों से घिरा हो तो एक बार आप तुलसी के इस उपाय को जरूर अपनाएं। बस कर लें ये टोटका। अपनी हर मनोकामना को पूरा करने के लिए सिर्फ तुलसी के चार पत्तों की आवश्यकता होती है। सुबह के समय तुलसी के चार पत्तों को तोड़ लें और फिर पीतल के बर्तन में पानी डालकर भिगो दें। चौबीस घंटे तक पानी में भिगोने के बाद उस पानी की छींटें पूरे घर में छिड़क दें। ध्यान रखें कि घर के मुख्य दरवाजे पर जरूर छिड़कें, क्योंकि कहते हैं नकारात्मकता मुख्य दरवाजे से ही प्रवेश करती है। बस ये करने से ही आपकी किस्मत चमक जाएगी और घर में कभी धन की कमी नहीं रहेगी। अगर आपको हमारी यह जानकारी अच्छी लगी तो कृपया आप मेरे इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें तथा घंटी दबाना ना भूलें, क्योंकि दोस्तों हम इसी चैनल के माध्यम से ऐसे ही बहुत सारी रोचक बातें लेकर आएंगे। धन्यवाद।